हेलो छात्रों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel today's study classes में। छात्रों, आज हम एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका कक्षा 7 विषय हिंदी का पाठ 20 करेंगे, जिसका नाम है महान वैज्ञानिक डॉ_चंद्रशेखर_वेंकटरमण। तो चलिए छात्रों, इस अध्याय के प्रश्न उत्तर करते हैं। बहुविकल्पीय प्रश्न। प्रश्न नंबर 1, ता प्रत्यय वाला शब्द है। पहला है सफलता, दूसरा है तारक, तीसरा है स्मिता, चौथा है तारीफ। छात्रों, प्रत्यय शब्द वे शब्द होते हैं जो किसी शब्द के बाद में लगे होते हैं, यानी पीछे लगा होता है। ठीक है, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, सफलता। यहाँ हम लिखेंगे ए, सफलता। प्रश्न नंबर 2 है, वाक्य के घटक होते हैं। पहला है 1, दूसरा है 2, तीसरा है 3, चौथा है 4। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, 2। 2। ठीक है, अति लघु उत्तरीय प्रश्न करेंगे। प्रश्न नंबर 3, चेन्नई के प्रेसिडेंसी कॉलेज की स्थापना क्यों हुई? इसका उत्तर है आधुनिक शिक्षा के लिए। प्रश्न नंबर 4 है, डॉक्टर रमन की ख्याति देश विदेश में फैलने लगी। पंक्ति में ख्याति शब्द का अर्थ क्या होगा? इसका उत्तर होगा प्रसिद्धि। ख्याति शब्द का मतलब होता है प्रसिद्धि। ठीक है, अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न नंबर 5 है, ब्रिटिश सरकार ने डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकटरमण को सर की उपाधि से क्यों सम्मानित किया? उत्तर है रमन प्रभाव की खोज के कारण। प्रश्न नंबर 6, रमन कलकत्ता विश्वविद्यालय में भौतिक शास्त्र के प्रोफेसर थे। वाक्य में से उद्देश्य और विधेय छांटकर लिखिए। उत्तर है उद्देश्य क्या है रमन, ठीक है, और विधेय क्या है कोलकाता विश्वविद्यालय में भौतिक शास्त्र के प्रोफेसर थे। लघु उत्तरीय प्रश्न करेंगे। प्रश्न नंबर 7, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस क्यों मनाया जाता है? उत्तर है रमन प्रभाव की खोज 28 फरवरी सन 1928 ईस्वी में हुई थी, इसलिए इस महान घटना की याद में 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। प्रश्न नंबर 8 है, दी गई तालिका को निर्देशानुसार पूर्ण कीजिए। डॉक्टर रमन को मिले पुरस्कारों की सूची बनाइए। यह दिया है पुरस्कार का नाम, यहाँ पर सन दिए किस सन में उनको कौन सा पुरस्कार मिला, प्रदान करने वाली संस्था, किस संस्था ने उनको कौन सा पुरस्कार दिया, यहाँ पर उनके नाम है। पहला है सर की उपाधि सन 1929 में ब्रिटिश सरकार ने दी।
दूसरा है, नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ उनतीस में नोबेल संस्था ने दिया। भारत रत्न उन्नीस सौ चौवन में भारत सरकार ने दिया। लेनिन शांति पुरस्कार उन्नीस सौ सत्तावन सोवियत संघ ने दिया। डॉक्टर ऑफ साइंस 1921 कोलकाता विश्वविद्यालय ने दिया। अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न नंबर नौ, रमन प्रभाव की खोज का विचार डॉक्टर रमन के मन में किस तरह आया? उत्तर है, डॉक्टर रमन को सागर यानी समुद्र के नीले रंग को देखकर रमन प्रभाव की खोज का विचार आया। अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न नंबर दस, यदि आप वैज्ञानिक बनना चाहते हैं तो किस प्रकार की पढ़ाई करेंगे? उत्तर है, वैज्ञानिक बनने के लिए मैं अपने विज्ञान के विषय में ज़्यादा जोर दूंगा और अच्छे से पढ़ाई करूंगा, जिससे मैं वैज्ञानिक बन सकूं। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न नंबर ग्यारह, प्राचीन समय के कृषि कार्यों और आज के कृषि कार्यों में क्या अंतर है? अपनी समझ के आधार पर लिखिए। उत्तर है, प्राचीन समय में कृषि कार्यों के लिए अनेक प्रकार के पशुओं का सहारा लिया जाता था, जबकि आज के कृषि कार्य में अनेकों प्रकार की मशीनें आ गई हैं, जिससे मानव का सहयोग बहुत कम हो गया है। प्राचीन समय की खेती बिना किसी रासायनिक उर्वरक के की जाती थी, जबकि वर्तमान समय में कृषि में अनेक प्रकार के रासायनिक उर्वरक डाले जाते हैं। ठीक है छात्रों, तो इस प्रकार से प्राचीन समय में और आज के समय में खेती की जाती है। इस प्रकार से आप यह उत्तर लिख सकते हो। अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न नंबर बारह, किसी भी कार्य को खोजपूर्ण तरीके से करने के लिए किन किन गुणों की आवश्यकता होती है? लिखिए। उत्तर है, किसी भी कार्य को खोजपूर्ण तरीके से करने के लिए हमें दृढ़ निश्चय, संकल्प और प्रयत्नशील होने की आवश्यकता होती है। यदि किसी कार्य को करने के लिए हम जी जान से मेहनत करते हैं, वह अवश्य रूप से पूर्ण हो जाता है। तो छात्रों, इस प्रकार से आप पाठ बीस के प्रश्नोत्तर लिख सकते हो। छात्रों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ ही साथ घंटी के बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, जिससे अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और छात्रों, यह वीडियो आप अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हो ताकि वे भी ये कार्य आसानी से कर सके। धन्यवाद छात्रों।